Hey guys, what's up, welcome to study IAS. Study IAS में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस, जैसा कि आप लोगों को पता है, हम यहाँ पर indian art and culture book को कवर कर रहे हैं, जो कि NITIN SINGHANIA द्वारा लिखी गई बुक है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक है from the view point of UPSC, क्योंकि काफ़ी सारे क्वेश्चंस जो हैं डायरेक्टली इस बुक से आते हैं। तो हम लोग इसको डिस्कस कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा डिटेल में हमने डिस्कस कर लिया है और अभी काफ़ी सारे लेक्चर्स इसके डल चुके हैं। ठीक है, 40 प्लस लेक्चर्स जो है अपलोड हो चुके हैं, आपने देखा होगा, और काफ़ी ज़्यादा डिटेल में जो है इस बुक को कवर करा गया है। ठीक है, जो last lecture we have covered वो हमने कवर करा था 17, ठीक है, 17 चैप्टर को ख़त्म किया था, that is calendars in India. ठीक है, कैलेंडर्स को हमने कवर करा था, उसमें हम लोगों ने क्या क्या कवर करा था, we have talked about introduction. Introduction के बाद हमने उसमें क्या क्या पढ़ा था, हमने solar year, lunar year, luni solar year, आपको याद हो तो, ठीक है, ये सारी चीज़ें कवर करी थी हमने। फिर उसके बाद हमने क्लासिफिकेशंस देखा था इंडियन कैलेंडर फॉर्म्स का, उसके बाद नेशनल कैलेंडर्स ऑफ India देखे थे, उसके साथ हमने चैप्टर को एंड दी एंड कर दिया था, चैप्टर खत्म कर दिया था। Now we will talk about today chapter number 18, fairs and festivals of India की आज हम बात करने वाले हैं, जो कि हमारा चैप्टर नंबर 18 है, उसको स्टार्ट करेंगे। और जो हमारे हिंदू से रिलेटेड जो festivals हैं उनको, उसको हम आज निपटा डालेंगे। ठीक है, आज ख़त्म कर देंगे। Chapter number 18 is too long, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बड़ा है हमारा चैप्टर नंबर 18, तो वो काफ़ी सारे पार्ट्स में जो है वो डिवाइड करा जाएगा। ठीक है, ताकि आपको जो है डिटेल में सारी चीज़ें मिल जाएँ और आप इससे नोट्स बना सको। तो गाइज़ आप नोट्स बनाइए, क्योंकि यहाँ पे आपको डिटेल में सारी जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पर, अ, बुक में अवेलेबल हैं वो सबको यहाँ, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर दी गई हैं पूरी सीरीज़ में, तभी इतने सारे लेक्चर्स अपलोड हो गए हैं। ठीक है, तो आज हम बात करेंगे अपने chapter number 18, that is fairs and festivals of India. उसमें हम लोग पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन के बाद रिलीजियस festival, सेक्युलर festivals के बारे में थोड़ी बहुत बातें जानेंगे, रिलीजियस festivals के बारे में कवर करेंगे, जैसे कि हमारा हिंदू festivals आएगा, हिंदू festivals में कौन-कौन से हमारे festivals हैं, वी विल कवर दैट. ठीक है, तो चलते हैं आगे। और guys this course is presented by me Deepak Yadav. ठीक है, तो अगर आपको यहाँ पर आपके लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, अगर आपको कोई भी क्वेरीज होती हैं, कोई भी प्रॉब्लम्स होती हैं रिगार्डिंग योर प्रिपरेशन और UNACADEMY plus subscription, then you can contact with us on the various social media platforms of Study IAS. As you can see, यहाँ पर आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, इंस्टा ज्वाइन कर सकते हैं, फेसबुक ज्वाइन कर सकते हैं, साथ ही साथ यू कैन मेल ऑल्सो। ठीक है, आपको कोई भी प्रॉब्लम्स होती है तो आप यहाँ पर अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं study ias की, आप यहाँ पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, अपनी प्रॉब्लम्स को सेंड कर सकते हैं, we will sort it out in some times. ठीक है, तो अभी हम चलते हैं main information of UNACADEMY. UNACADEMY की तरफ से क्या मेन इन्फॉर्मेशन है, तो चलो जल्दी से हम उस पर चलते हैं। So guys, first of all, as you know as you know that UNACADEMY is the India's largest learning platform. तो यहाँ पर तीन डायनामिक बैचेस स्टार्ट होने वाले हैं जो कि कंप्लीट प्रिपरेशन कराएंगे थर्टीन, वो थर्टीन जुलाई से जो स्टार्ट हो रहे हैं, और ये कंप्लीट प्रिपरेशन कराएंगे UPSC, UPSC CSE 2020 और 21। If you want to prepare for UPSC CSE 2020 and 21, then you can go for the subscription. यहाँ पर 13 जुलाई से बैच स्टार्ट हो रहा है, तो गाइज अभी जाकर अपना subscription ले सकते हैं। घर बैठे बैठे आप India के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा प्रिपेयर कर सकते हैं अपने upsc CSE के लिए, ठीक है। तो आगे चलते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं the batches is available all the language in all the languages. आप देख सकते हैं कि मिशन upsc CSE 2021 के नाम से जो हमारा हुआ है बाइलिंगुअल जीएस बैच कोर्स है and the pure Hindi is an Lakshya UPSC CSE 2021 and expedition भी है, ठीक है। एक्सपीडिशन बैच भी यहाँ पर रन कर रहा है, तो गाइज यहाँ पर आप इसको, इसका भी SUBSCRIPTION ले सकते हैं। Expedition batch is in the purely, purely English, ठीक है, प्योरली यहाँ पे इंग्लिश में है, तो आप जिसमें भी कंफर्टेबल हो you can go for this. उसके बाद अगर आप देखोगे, अगर आपको SUBSCRIPTION लेना है 24 मंथ्स का लें या फिर आप 12 मंथ्स का लें, this is totally up to you, ठीक है। अगर आप कोड इस्तेमाल करते हो UPSC YT का, then you will get 10% extra off. तो guys don't forget to use the code UPSC YT in order to get 10% extra off. तो चलते हैं अपने अब हम लेक्चर के ऊपर, that is chapter number 18 start करते हैं, देखेंगे क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है जो हम कवर करेंगे। तो guys let's jump on to it. Now आ गए हैं हम लोग अपने चैप्टर नंबर 18 के ऊपर। सबसे पहले देखेंगे हम इंट्रोडक्शन, जैसा कि हम अभी तक कवर करते हुए हैं, जितने भी चैप्टर हमने इंट्रोडक्शन सबसे पहले देखा है। तो FAIRS AND FESTIVAL जो हमारा चैप्टर है उसमें सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन कवर करते हैं, उसमें क्या क्या चीज़ें हैं। अब FAIRS AND FESTIVAL फॉर्म्स ये एक इंट्रिंसिक पार्ट है इंडियन CULTURE का, ठीक है, एक मूलभूत पार्ट है, एक, एक कंपलसरी पार्ट है, ठीक है, इंडियन CULTURE का। साथ ही साथ यहाँ पर आप देखोगे जितनी भी कम्युनिटीज़ हैं, जितनी भी कम्युनिटीज़ हैं उनके अपने खुद के FESTIVALS हैं, ठीक है। मुस्लिम्स के अपने अपने FESTIVALS हैं, क्रिश्चियन के अपने FESTIVALS हैं, हिंदूज़ के अपने FESTIVALS हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वो लोग कम्युनिटीज़ के अपने अपने FESTIVALS हैं यहाँ पर, ठीक है। सब यहाँ पर एंजॉय करते हैं, एक दूसरे के FESTIVAL भी एंजॉय करते हैं, इसमें कोई बात नहीं है। India जो है एक सेक्युलर कंट्री है और जो हॉलीडेज़ हैं वो डिक्लेयर करे जाते हैं नंबर ऑफ FESTIVALS के लिए यहाँ पर, belonging to different faith and community, यानी सेक्युलर कंट्री है और अगर कोई भी FESTIVAL होता है, ईद होती है तो सबकी छुट्टी होती है, ठीक है, दिवाली होती है तो सबकी छुट्टी होती है, ये नहीं कि यहाँ पर हिंदूज़ के लिए छुट्टी है मुस्लिम्स के लिए ओपन है, ठीक है, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पर सेकुलर कंट्री है India हमारी। फिर उसके बाद जो कुछ FESTIVALS हैं जो कि रिस्ट्रिक्टेड लिस्ट में आते हैं और उसके बारे में हम बात करने वाले हैं, ठीक है। लेकिन अभी यहाँ पर दो टाइप्स के FESTIVALS के बारे में बात करेंगे। There are two types of FESTIVALS. तो यहाँ पर हम बात करते हैं एकदम प्लेन पेज पे। एक तो है हमारा रिलीजियस FESTIVALS, ठीक है, उसके बाद है हमारा नेक्स्ट एक सेकुलर FESTIVAL. तो दोनों के बारे में बात करेंगे अभी हम। तो मैं आपको पहले एक इंग्लिश में डेफिनेशन बता दूं। तो रिलीजियस FESTIVALS जो है वो are celebrated by those who believe in particular religion and particular, uh, and practice their rituals. और सेक्युलर FESTIVAL के बारे में बात करें तो secular FESTIVALS are celebrated by the entire nation irrespective of their religious denominations, यानी कि जो रिलीजियस FESTIVALS एक पर्टिकुलर रिलीजन कम्युनिटी अपने लिए यहाँ पर इसे, अ, जो है FESTIVAL जो है वो उससे रिलेटेड होता है एक पर्टिकुलर कम्युनिटी से। सेकुलर FESTIVALS यहाँ पे सब जो है इसको सेलिब्रेट करते हैं। नाउ अब हम बात करते हैं, सबसे पहले हम यहाँ पे एक चीज़ और कवर ले रहे, कवर कर ले रहे हैं, what are national FESTIVALS. National FESTIVALS क्या होता है जो कि सेलिब्रेट करे जाते हैं बाय दी ऑल, सभी के द्वारा। जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल ले लो आप, ट्वेंटी सिक्स जनवरी हो गया, यानी कि रिपब्लिक डे, सबके लिए यहाँ पर सभी लोग सेलिब्रेट करते हैं। Next one is fifteenth of August Independence Day, ये भी सब लोग सेलिब्रेट करते हैं।
Next one is second October Gandhi Jayanti, ये भी सब लोग सेलिब्रेट करते हैं। तो these are national festivals. So guys don't be confuse, religious festivals are different, secular festivals are different and national festivals are also different, ठीक है। तीनों में यहाँ पर अलग अलग अपना डिफरेंस है, तो आप इन्हें अपने माइंड में जो है कैप्चर करके रखें, ठीक है। आगे चलते हैं। Now we will talk about religious festivals. What are religious festival and जो जो कम्युनिटी है, पर्टिकुलर कम्युनिटीज़ के जो भी यहाँ पे festivals होते हैं, we will talk about that. Okay, so first of all यहाँ पे रिलीजियस festivals के बारे में जानते हैं। What are the religious festivals? जो ये festivals हैं ये सेलिब्रेट करे जाते हैं एक स्पेसिफिक कम्युनिटीज़ के द्वारा, ठीक है। तो एक कोई भी हमें कम्युनिटी अगर सेलिब्रेट करती है किसी भी यहाँ पर अपने पर्टिकुलर रिलीजियस festivals को, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे बिलीव करती है एक पर्टिकुलर बिलीफ सिस्टम में, यानी एक सिस्टम में जैसे हिंदू हैं तो यहाँ पर हिंदू के लिए काफ़ी सारे अलग अलग त्यौहार हैं, जैसे कि हमारे festivals हो गए, दिवाली हो गया, शरद पूर्णिमा, होली, मकर संक्रांति, जन्माष्टमी, दशहरा, रामनवमी, दुर्गा पूजा, गणेश चतुर्थी, करवा चौथ, रथ यात्रा, महाशिवरात्रि, छठ पूजा, ठीक है, ये सारी चीज़ें जो हमारी होंगे हिंदू से रिलेटेड। तो जो भी एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक कम्युनिटी होती है, ठीक है, उसका जो अपने खुद का festivals होते हैं, अपने ओन इंडिजिनस festivals होते हैं उसका, तो वो वो कौन से होते हैं हमारे, वो होते हैं रिलीजियस festivals, ओके, जो कि एक रिलीजन एक पर्टिकुलर कम्युनिटी सेलिब्रेट करती है। एग्जाम्पल के तौर पर आप देख सकते हैं होली एक प्राइमरीली और रिलीजियस festival है जो कि सेलिब्रेट करी जाती है हिंदूज़ के द्वारा, बट एक सेकुलर एक सेकुलर कंट्री में जैसे कि India है, यहाँ पर नॉन हिंदूज़ भी होली को एंजॉय करते हैं, सही बात है, ईद को यहाँ पर हिंदूज़ भी एंजॉय करते हैं, नॉन मुस्लिम्स भी एंजॉय करते हैं। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है, India सेकुलर कंट्री है, सभी लोग एंजॉय करते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। नाउ अब यहाँ पे हमने काफ़ी सारे जो लिस्ट ऑफ festivals है उसको कंपाइल करके रखा है आपके लिए, जिसके बारे में हम अभी आगे बात करेंगे, और जो कि सेलिब्रेट करे जाते हैं एक पर्टिकुलर कम्युनिटीज़ के द्वारा अक्रॉस द कंट्री, पूरी कंट्री में एक पर्टिकुलर कम्युनिटीज़ के द्वारा सेलिब्रेट करे जाते हैं। Now first of all we will talk about the Hindus festivals. तो हिंदू के जो festivals हैं उसके बारे में बात करेंगे, जैसे कि मैंने अभी बताया, आई हैव टोल्ड यू, अभी मैंने अभी बिल्कुल बताया था आपको जो जो festivals है। सबसे पहले हम दिवाली और दीपावली एक ही बात है, इससे स्टार्ट करते हैं, ठीक है। फर्स्ट festival हमारा हिंदू के festivals का। नाउ ये एक मोर कॉमनली एक festival ऑफ लाइट्स है, जैसा कि आप लोगों को पता है festival ऑफ लाइट्स कहते हैं इसे, लाइट्स वगैरह होती हैं और यहाँ पर जिगलिंग ज़्यादा दिखाई देता है। उसके बाद ये सेलिब्रेट करी जाती है सारे हिंदू सेक्शन, सारे हिंदू सेक्ट्स के द्वारा, ठीक है, across the country, across abroad भी, यहाँ पे जो भी बाहर रहते हैं हिंदूज वगैरह, यहाँ पर अगर बाहर एब्रोड रहते हैं विदेश वगैरह में, वो भी सेलिब्रेट करते हैं। साथ ही साथ ये एक ऑस्पिशियस डे के दिन यहाँ पे हमारा दिवाली होती है, जैसे कि यहाँ पे न्यू मून यानी अमावस्या के दिन यहाँ पे दिवाली होती है, जो कि कार्तिक के मंथ में अमावस्या आता है, जिसके बारे में हमने अभी पिछले ही लेक्चर में जो कि कैलेंडर्स के बारे में कवर किया था। और कार्तिक का महीना कौन सा होता है? यूजुअली अक्टूबर और नवंबर होता है। उसके बाद कुछ और हमारे कुछ पवित्र दिन हैं जो कि यहाँ पर देखे जाते हैं, जब दिवाली आने से पहले, दिवाली आने से पहले कुछ और festivals आते हैं, जैसे कि आप देखते हो तो नरक चतुर्दशी आती है, जो कि ये बताती है जो लॉर्ड कृष्णा है उन्होंने जो राक्षस था, ठीक है, डिमॉन था नरक, उसके ऊपर जीत हासिल करी थी, तो उसके लिए यहाँ पर वो सेलिब्रेट करा जाता है। साथ ही साथ जो नेक्स्ट डे हमारी बिग डे होता है दिवाली का, जो कि लक्ष्मी पूजा होती है, ठीक है, लक्ष्मी पूजा सबको पता होगा दिवाली के दिन होती है।
उसके बाद ये जो डे है ये काफ़ी ज़्यादा पवित्र है दो रीज़न से। वो कौन से कौन से रीज़न है? सबसे पहले तो जो लॉर्ड राम है, जो राम जी थे वो यहाँ पर अयोध्या आए थे अपना चौदह साल का वनवास काट के, जैसा कि सबको पता होगा, जो कि यहाँ पे एक विक्ट्री बताता है, यानी कि एक लाइट, एक विक्ट्री है लाइट की, उजाला की विक्ट्री है एक उस पर डार्क पे, ठीक है, अंधेरे पे। उसके बाद अब पूजा यहाँ पे जब होती है हमारी शाम के टाइम में, जैसे दिवाली के टाइम पे, तो गॉडेस लक्ष्मी जो है उनकी पूजा करी जाती है, क्योंकि ये एक हार्बिंगर ऑफ वेल्थ कही जाती हैं, ठीक है। हार्बिंगर यानी कि एक संदेशवाहक कह सकते हो, यहाँ पर इनके द्वारा इन्हें वेल्थ से हम लोग रिलेट करते हैं, ठीक है, एक हार्बिंगर ऑफ वेल्थ कही जाती हैं। उसके बाद यहाँ पे जो जितने भी हाउस होल्ड्स होते हैं, ज़्यादातर हाउस होल्ड जो है अपने घरों में लाइट्स वगैरह, फेस्टून्स वगैरह लगती हैं, झालर वगैरह लगते हैं FESTIVAL में। जो डे ऑफ दिवाली है यहाँ पर इसे हम लोग चौपड़ पूजा भी कहते हैं। उसके बाद ये लॉर्ड कृष्णा यहाँ पर जो द डे ऑफ दिवाली यहाँ पर चौपड़ पूजा क्यों कहलाई जाती है, क्योंकि जो लॉर्ड कृष्णा है उन्होंने अर्जुन को बैटल फील्ड में, जो कुरुक्षेत्र में जब बैटल चल रही थी, युद्ध चल रहा था, तो अर्जुन को क्या क्या चीज़ें सिखाई थी उसके रिगार्डिंग यहाँ पे कहा जा रहा है। उसके बाद अगर हम जैन फिलोसफी के अकॉर्डिंग देखें तो ये जो डे था यहाँ पर महावीरा ने निर्वाण को अटेन किया था, तो इस वजह से भी यहाँ पर डेली यहाँ पर जैन फिलोसफी के लिए भी काफ़ी ज़्यादा पवित्र है। Now come to the next festival that is Sharad Purnima. Sharad Purnima के बारे में हमारे जो FESTIVALS है वो कम किसी के लोगों के बारे लोगों को थोड़ी uh, कम चीज़ें नॉलेज होंगी, आज सबको क्लियर होने वाला है सारी जितने भी FESTIVALS हैं डिटेल में, वो सारे रिलीजन से रिलेटेड। ओके, शरद पूर्णिमा के बारे में बात करें, जो ये FESTIVAL है यहाँ पे पंद्रह दिन पहले आता है दिवाली से, और यहाँ पे रिलेट कर जाते हैं। यहाँ पे जो हार्वेस्ट सीजन होता है, जो फसल की कटाई होती है, तो यहाँ पर उस ये जो हमारा रिलेट करता है शरद पूर्णिमा उससे। और ये पूरे का पूरा हमारा फुल मूनलाइट के दिन आता है, जिसे हम लोग पूर्णिमा कहते हैं, नवन पूर्णिमा। उसके बाद एक यूनिक पॉइंट है इस FESTIVAL के बारे में, वो क्या है कि जो पीपल हैं वो सैफरॉन कलर मिल्क पीते हैं, ठीक है, मूनलाइट के टाइम पर, पूर्णिमा के रात के दिन। और ये रिचुअल जो है, ये जो हमारी रिचुअलिस्टिक यहाँ पे FESTIVAL है, ये क्या कहलाती है, कोजागिरी। कुछ पार्ट India के कुछ पार्ट्स में जो ये रिचुअल है ये अटैच करा जाता है, यहाँ पे मतलब देखा जाता है गॉडेस दुर्गा से भी, जिसमें यहाँ पर जो मूर्ति होती है दुर्गा जी की, वो यहाँ पर मंदिर से, मंदिर के प्रीमिसेस यहाँ पे भवन से लाई जाती है। उसके बाद यहाँ पे टॉर्च लिट प्रोसेशन करा जाता है। टॉर्च लिट लिट प्रोसेशन का मतलब है यहाँ पर जो शोभा यात्रा करी जाती है, यानी मूर्ति वगैरह को घुमाया जाता है, ठीक है, तो यह यात्रा कराई जाती है जिसे हम लोग कहते हैं छबीना, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है हमारा दैट इज़ होली। अब होली के बारे में आप सभी को पता ही होगा, जैसा कि FESTIVAL ऑफ कलर होती है हमारी होली, ठीक है, कलर वगैरह से खेला जाता है, अभी हम बात करेंगे उसके बारे में। ये FESTIVAL ऑफ कलर कहलाती है और यहाँ पे ये सेलिब्रेट करी जाती है अक्रॉस द नेशन, पूरे नेशन में जो है इसको सेलिब्रेट करा जाता है कलर से, पूरे जोश उत्साह से। उसके बाद ये डिफाइन करती है India का एक कल्चर को डिफाइन करती है, जो कि सेलिब्रेट कर जाते हैं अलग अलग जो हमारे रिलीजन्स होते हैं वो सब अलग अलग रिलीजन्स के पीपल होते हैं, वो सब जो है होली को सेलिब्रेट करते हैं।
अब जो ये FESTIVAL है ये सेलिब्रेट करा जाता है फागुन के महीने में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये आता है फागुन का महीना, कौन से उसमें फेबररी या फिर अर्ली मार्च में फागुन का महीना आता है, तो आप फागुन के महीने में यहाँ पर हमारी होली पड़ती है। अब अकॉर्डिंग टू द लेजेंड देखें, जो छोटी होली है इसे हम लोग होली का दहन कहते हैं, क्योंकि इसके दिन क्या हुआ था, जो डिमोनेस थी यहाँ पर एक राक्षसा होलिका, उसका दहन कर दिया गया था, तो जिस वजह से नाम पड़ा होली का दहन। ये जो बर्निंग है ये सिग्निफाई, जो ये जलाया जहाँ पे जल रही थी, बर्निंग हुई थी, जली थी, तो इसके ये क्या दर्शाती थी कि अच्छाई की जो जीत है वो बुराई पे हमेशा होती है, गुड ओवर एविल, ये रिप्रेजेंट करा था बर्निंग ऑफ होलिका। उसके बाद जो कलर्स और फेस्टिविटीज़ हैं ये रिप्रेजेंटेटिव हैं गॉड ऑफ लव के, ठीक है, ये रिप्रेजेंट करते हैं गॉड ऑफ लव को। ज़्यादातर लोग गुलाल का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, यहाँ पर होली में कलर का इस्तेमाल करते हैं, पानी का इस्तेमाल भी करते हैं एक होली खेलने के लिए। लेकिन आज के टाइम पे क्या होता है, आज के टाइम पे केमिकल कलर्स वगैरह इस्तेमाल करे जाते हैं, जिसकी वजह से जो स्किन डिजीजेज हैं वो कॉज हो जाती हैं, ठीक है, स्किन डिजीजेज हो जाती हैं, साथ ही साथ हार्मफुल होती हैं ये सारे कलर्स जो हैं आइज़ के लिए, तो इससे यहाँ पर आप दूर रहें, अवॉइड करें इन सारे कलर्स को, ठीक है। अब यहाँ पे जो होली है इसके अलग अलग काफ़ी सारे वर्जन्स हैं अलग अलग पार्ट्स ऑफ द कंट्री में। अब जैसे हम बात करें वृंदावन और और मथुरा हो में, ठीक है, वृंदावन और मथुरा में लठमार होली खेली जाती है। आप लोगों को पता नहीं होगा, लठमार नाम से समझ रहा होगा, लठ से मारते होंगे, लठमार होली सेलिब्रेट करी जाती है, जहाँ पर क्या होता है, जो विमेन होती हैं फैमिलीज़ में वो बाहर निकलती हैं और अपने ही हस्बैंड को स्टिक से मारती हैं, पतले स्टिक से। अब ये इनमें समझना लठ बजा देते हैं अच्छी तरीके से, स्टिक से मारा जाता है, ठीक है, ऐसी जो परंपरा होती है यहाँ पर, ठीक है। तो होली इस तरीके की होती है, लठमार होली। ना अब आते हैं हम मकर संक्रांति के ऊपर। मकर संक्रांति के बारे में भी सब लोगों को पता होगा। ये FESTIVAL है जो कि डेडिकेट करता है सूर्य देवता को, जो कि कंसिडर्ड करा जाता है king of all the planet. सूर्य देवता क्या कहे जाते हैं, पूरे मतलब राजा है सारे प्लैनेट्स के। जो मकर संक्रांति है वो सेलिब्रेट करी जाती है movement of the sun to the northern hemisphere. जब हमारा सन है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर को मूव हो जाता है, ठीक है, उसके लिए यहाँ पर हमारी मकर संक्रांति जो है वो सेलिब्रेट करी जाती है। नाउ जो ये वर्ड्स हैं ये मिक्स, जो मकर संक्रांति है, ठीक है, ये यहाँ पे मिक्स हैं दो संस्कृत वर्ड्स हैं। Makar means Capricorn, Sankranti means transition. Usually जो ये FESTIVAL है मकर संक्रांति का, ये चौदह जनवरी को मनाया जाता है। ऑल्दो जो ये FESTIVAL है ये भी फसल की कटाई से रिलेट करा जाता है। ये जो सेलिब्रेट करा जाता है अक्रॉस द कंट्री, और यहाँ पर पतंग वगैरह उड़ाई जाती है। आपको याद होगा यहाँ पर, या आपको पता ही होगा कि मकर संक्रांति के दिन काफ़ी ज़्यादा पतंग उड़ाई जाती है। इसे हम लोग काइट फ्लाइंग FESTIVAL भी कहते हैं, ठीक है। मुझे इस वजह से याद आ रहा है कि जब मैं स्कूल में था तब यहाँ पर मेरे प्रोग्राम वगैरह हुआ था मकर संक्रांति के टाइम पे, तब पतंग वगैरह उड़ाई गई थी स्कूल में, तो मुझे ध्यान है, ठीक है। अब आते हैं हम लोग जन्माष्टमी के ऊपर। जन्माष्टमी के बारे में भी सबको पता होगा कि जो लॉर्ड कृष्णा उनका बर्थ हुआ था, ठीक है, उसके रिगार्डिंग यहाँ पे जन्माष्टमी हम सेलिब्रेट करते हैं। अब ये जो बर्थ एनिवर्सरी है लॉर्ड कृष्णा की, ये एक कॉज है, सेलिब्रेट कर सेलिब्रेट करी जाती है यहाँ पर जन्माष्टमी हिंदू कम्युनिटी के द्वारा। उसके बाद ये आती कब है, श्रवण के महीने में आती है। श्रवण महीना हमारा जो है जुलाई अगस्त का होता है।
जो डेट है ये कैलकुलेट करी जाती है according to the lunar calendar. Guys मैंने अभी आपको प्रीवियस लेक्चर में ही ल्यूनर कैलेंडर, सोलर कैलेंडर सब कुछ कवर कराया है ना। तो ल्यूनर कैलेंडर में कितने दिन होते हैं जल्दी से आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ, बिना रुके बिना अटके जल्दी से नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ ल्यूनर ईयर में ल्यूनर कैलेंडर में कितने दिन होते हैं। अब तो यहाँ पर हमने देख लिया ल्यूनर ईयर के टाइम में अकॉर्डिंग टू ल्यूनर कैलेंडर के टाइम पे ये हमारी जन्माष्टमी मनाई जाती है। उसके बाद जो ये FESTIVAL है यहाँ पर परफॉर्मेंस करी जाती है रासलीला की, साथ ही साथ एक प्लेफुल एक्ट करा जाता है राधा कृष्ण जी का, ठीक है। राधा कृष्ण जी के खूब सारे एक्ट होते हैं, आप देखा होगा, घूमते होंगे आप, ठीक है। जन्माष्टमी वाले दिन शाम के टाइम तो मंदिरों में और जाके ज़्यादातर मंदिर वगैरह में झांकी वगैरह वगैरह लगाई जाती है। उसके बाद जो डांस वगैरह करते हैं यहाँ पे, जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं उनको काफ़ी अच्छे तरीके से ड्रेसअप कर दिया जाता है, ठीक है, कृष्ण जी के रूप में, उसके बाद राधा जी के रूप में, तो उनके बीच में डांस कराया जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं परफॉर्म करी जाती हैं रासलीला। उसके बाद यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, जो महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र में जो ये FESTIVAL है इसे दही हांडी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे मटकी वगैरह फोड़ी जाती है, क्योंकि महाराष्ट्र में एकदम टॉप की जो है मनाई जाती है जन्माष्टमी, साथ ही साथ गणेश चतुर्थी भी, जिसके बारे में अभी हम आगे बात करेंगे। लेकिन दही हांडी यहाँ पर महाराष्ट्र में जो है उस द, द, जो हमारी जन्माष्टमी दही हांडी की तरह मनाई जाती है, इसे दही हांडी कहते हैं, जिसमें मटकी वगैरह वो फोड़ते हैं, ठीक है, क्योंकि मटकी रिप्रेजेंट किस लिए करिए, क्योंकि लॉर्ड कृष्णा जो है वो मटकी तोड़ के मक्खन खाते थे, है ना। तो अभी हम बात करते हैं दशहरा की, ठीक है। जन्माष्टमी हमने कंप्लीट किया, बात है दशहरा की। दशहरा हमारी विजयदशमी भी कहलाती है, ठीक है। ये सेलिब्रेट होती है पूरे ऑल ओवर द India. और क्यों? क्योंकि जो हमारे राम जी हैं, राम जी ने रावण को मारा था, इस वजह से यहाँ पर हमारा दशहरा मनाया गया। अब यहाँ पे बात हो रही है कि अब हिंदूज जो नॉर्थ India में है ये व्रत रखते हैं नौ दिन तक, जिससे नवरात्रि कहते हैं। नौ दिन बाद यहाँ पे दशहरा आता है, दसवें दिन द, या तभी तो यहाँ पे कहते हैं विजयदशमी, ठीक है। दसवें दिन जो है दशहरा होता है, तो नौ दिन का व्रत रखते हैं, जिसे हम लोग नवरात्रि भी कहते हैं। जो यूनिक पॉइंट है, एक अच्छा पॉइंट है दशहरा के, के लिए, वो कौन सा है कि जो सेलिब्रेशन है ये इस तरीके से करा जाता है। जो इफिजीज़ हैं, इफिजीज़ क्या होती है, जो पुतला होता है रावण का, रावण का पुतला हुआ, रावण के बेटे मेघनाथ का और रावण के भाई कुंभकर्ण का, तीनों के पुतले को यहाँ पर मतलब जो है राम जी के रूप में जो कि कोई भी यहाँ पर ड्रेसअप करके बच्चा जो होता है उस वो तीर कमान चलाता है और वहाँ पर उस पुतले को जला देता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें प्ले करी जाती हैं दशहरा के टाइम पे। यूजुअली जो छोटा सा बच्चा होता है या फिर यंग बॉय राम जी बनते हैं और यहाँ पर तीर कमान से मार देते हैं जो पुतला हमारे रावण का पुतला होता है उसको। उसके बाद यहाँ पे अगर हम हिली स्टेट ऑफ हिमाचल प्रदेश की बात करें, जो विलेजर्स हैं वो परफॉर्म करते हैं रिचुअलिस्टिक नट्टी डांस को। नाइन दिन तक यहाँ पे ये डांस करा जाता है। आफ्टर वर्शिपिंग लॉर्ड रघुनाथ के बाद यहाँ पर जो है ये डांस करा जाता है। Now come to the next one is Ramnavami. Now Ramnavami के बारे में भी सभी को पता होगा। बात करते हैं अभी हम, जो ये FESTIVAL है ये सेलिब्रेट करा गया था birth anniversary of Lord Ram. Ram ji का जो बर्थ हुआ था, ठीक है, तो जन्म हुआ था, उसके रिगार्डिंग यहाँ पे सेलिब्रेट करा जाता है। जो FESTIVAL है ये मंथ ऑफ अप्रैल और मार्च के टाइम पे, मार्च और अप्रैल के टाइम पे आता है, that is Chaitra के टाइम पे।
अब जो ये FESTIVAL है ये सेलिब्रेट करा जाता है all over the country, but लेकिन जो ये दो स्पेशल एरियाज है जहाँ पर खूब अच्छी तरीके से धूमधाम से मनाया जाता है, and that areas are Ayodhya और पुडुचेरी, ठीक है। यह काफ़ी ज़्यादा क्लोजली रिलेटेड है क्योंकि जो लॉर्ड राम है उनकी स्टोरी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर भी हुई है, तो इसकी वजह से यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरीके से मनाया जाता है। अब पुडुचेरी की बात करें तो कनक भवन temple है, ये सेंटर है सारे सारे रिचुअल्स और सेलिब्रेशंस का, जो कि ऑस्पिशियस डे में यहाँ पर एक पवित्र दिन के दिन होते हैं पुडुचेरी में, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो अच्छी तरीके से मनाया जाता है। Now come to the next one, that is Durga Puja. Durga Puja जो FESTIVAL है हिंदूज का, उसके बारे में बात करेंगे अब हम। जो ये FESTIVAL है ये दशहरा के काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है, दशहरा की तरह यहाँ पर इसे मनाया जाता है। जो ये दुर्गा पूजा ये सेलिब्रेट करा जाता है बंगाली कम्युनिटी के द्वारा, असमीज कम्युनिटी के द्वारा, ठीक है। और भी कम्युनिटीज़ हैं जो कि इसे सेलिब्रेट करती हैं, बट ये जो FESTIVAL है ये सेलिब्रेट करा जाता है in the honour of goddess of Durga. यहाँ पे दुर्गा जी ने जो है एक राक्षस महिषासुर को मारा था, तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पे दुर्गा पूजा को ये हम सेलिब्रेट करते हैं। जो ये FESTIVAL है ये मंथ ऑफ सितंबर अक्टूबर के टाइम पे आता है हर साल, ठीक है। और अदर पार्ट्स ऑफ India जैसे कि मैसूर की बात करें तो ये यहाँ पर हम लोग दशहरा भी कहते हैं इसे, और गुजरात में जो पीपल हैं इस FESTIVAL को नवरात्रि कहते हैं, सेलिब्रेट करते हैं, डांस कर करके पूरे गार-, गरबा और डांडिया से पूरे झूम झाम के इसको मनाया जाता है। तमिलनाडु की बात करें जो ये FESTIVAL है ये सेलिब्रेट करा जाता है नौ दिन तक, और फर्स्ट यहाँ पर जो नौ दिन तक सेलिब्रेट करा जाता है तमिलनाडु में, लेकिन जो पहले तीन दिन होते हैं वो डेडिकेट करते हैं लक्ष्मी जी को, फिर उसके बाकी के तीन दिन होते हैं उसे डेडिकेट वहाँ पे वो दिन डेडिकेट करते हैं दुर्गा जी को, उसके बाद के जो लास्ट तीन दिन बचे उसको डेडिकेट करते हैं सरस्वती जी को, ठीक है। अब यहाँ पर इन चीज़ों को आप रिमेंबर कर सकते हैं। अब आगे बात करते हैं, आगे जो नेक्स्ट FESTIVAL है वो है हमारी गणेश चतुर्थी। गणेश चतुर्थी के बारे में भी सभी को मालूम होगा। जो ये FESTIVAL है ये सेलिब्रेट करा जाता है birth anniversary of Lord Krishna के यहाँ, कृष्णा कह रहा हूँ सॉरी, गणेश जी के यहाँ पे जब, अ, बर्थ एनिवर्सरी गणेश जी का जन्म हुआ था तो उसका रिगार्डिंग यहाँ पर ये सेलिब्रेट करा जाता है। ये यहाँ पर fourth day of the month of Bhadra, Bhadra के चौथे महीने में यहाँ पर, अ, फो-, चौथे भद्र महीने के चौथे दिन पे यहाँ पे मनाया जाता है गणेश चतुर्थी, that is अगस्त या सितंबर में यहाँ पर ये सेलिब्रेट करा जाता है। उसके बाद ये एक नेशनल FESTIVAL है और काफ़ी धूमधाम से मनाया जाता है महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका और तमिलनाडु में बहुत ही धूमधाम से, जहाँ पर कि आठ दिन तक अगर गणेश जी को लाया जाता है वहाँ पे छुट्टी कर दी जाती है आठ दिन तक, समझ सकते हो, बहुत ज़्यादा धूमधाम से मनाया जाता है महा-, महाराष्ट्र में। लॉर्ड कृष्णा जो, लो, सॉरी लॉर्ड कृष्णा याद आ रहे हैं, लॉर्ड गणेश जो हैं ये सन है लॉर्ड शिवा के, ठीक है, पार शिव जी और पार्वती जी के बेटे हैं जो हमारे गणेश जी हैं। और यह भी कहा जाता है यहाँ पर इनका जो एलिफेंट का फेस था, ठीक है, जैसा कि हम लोग देखते हैं। और ये जो, अ, गणेश जी हैं ये सबसे भगवानों में सबसे पहले माने जाएंगे। आप देख सकते हैं गर-, शादी के कार्ड वगैरह में भी गणेश जी सबसे पहले आते हैं, पूजा वगैरह में भी गणेश जी की आरती सबसे पहले करी जाती है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर यह भी कहा जाता है जो FESTIVAL है ये सबसे पहले जो इनिशिएट करा गया था शिवाजी के द्वारा, ताकि जो हिंदुइज्म को प्रमोट कर सकें और अपने शासन के टाइम में मुगल्स को अपोज करके यहाँ पे हिंदुइज्म को प्रमोट करने के लिए इनिशिएट करा गया शिव जी के, शिवाजी के द्वारा।
उसके बाद इस FESTIVAL में जो ज़्यादातर लोग होते हैं, जो गणेश जी की मूर्ति होती है उसको ले जाते हैं, काफ़ी काफ़ी दिन अपने घर में रखते हैं, ठीक है, टेम्परेरी यहाँ पे आठ दिन के लिए घर में रखते हैं। फिर जो लास्ट दिन होता है उसमें यहाँ पर क्या करते हैं, जो नियरेस्ट वाटर बॉडीज़ होती हैं, नियरेस्ट हमारी लेक वगैरह होती है, वहाँ पर ले जाते हैं उस मूर्ति को और सहरा देते हैं पानी में। उसके बाद जिसे हम लोग कहते हैं विसर्जन। लेकिन आज के टाइम पे जो टॉक्सिक नेचर है उसका, स्टैचू का जो हमारी मूर्ति है उसका, वो काफ़ी ज़्यादा वाटर बॉडीज़ को हार्म पहुँचा रहा है, ऐसा यहाँ पर कहना है बुक में। नाउ अब हम बात करते हैं next one is Karwa Chauth. Karwa Chauth के बारे में बात करते हैं, ये भी हमारा हिंदूज का FESTIVAL है, तो we will cover that. अब यहाँ पे जो ये FESTIVAL है सेलिब्रेट करा जाता है हिंदी वीमेन के द्वारा, ठीक है। हिंदू वीमेन यहाँ पे इसको सेलिब्रेट करती हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड. और यहाँ पे रिलेट करा जाता है कि ये well being of their husband, यानी कि उनके हस्बैंड की लंबी उम्र के लिए जो है ये व्रत रखती हैं औरतें। उसके बाद जो ये करवा चौथ है ये आता है fourth day after the full moon in the month of October November, यानी कि जो अक्टूबर नवंबर में फुल मून जो आती है हमारी पूर्णिमा, उसके बाद यहाँ पर उसके चार दिन बाद करवा चौथ पड़ता है, जिसे हम लोग कार्तिकी चौथ भी कहते हैं। जो ये FESTIVAL है ये इंस्टीट्यूट करता है, ये इंश्योर करता है जो हमारी <laughs> जो विमेन है वो अपने हस्बैंड की लॉन्ग लाइफ के लिए यहाँ पे व्रत रखती हैं, ठीक है। उसके बाद जो ये विमेन है ये विमेन ट्राई करती हैं कि यहाँ पर जो है आपको पता है क्या क्या करा जाता है, ठीक है, चलनी से वगैरह से यहाँ पर देखा जाता है, ठीक है, चंद्रमा को भी जो को भी देखा जाता है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर फॉलोअप करी जाती हैं। नेक्स्ट जो आता है हमारी रथ यात्रा, जगन्नाथ यात्रा, ठीक है। अब यहाँ पे जो ये one of the biggest festival है उड़ीसा का, उड़ीसा स्टेट का एक one of the biggest festival है जो रथ यात्रा है और chariot festival of Lord Jagannath है, यहाँ पर जो है एक साल में एक बार आता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो FESTIVAL है जो यहाँ पर second day of the month of Ashadh, यानी जून जुलाई के अगले दिन में यहाँ पे आता है FESTIVAL. जो ये FESTIVAL डेडिकेट करता है तीन देवताओं को, वो तीन देवता कौन कौन से हैं, लॉर्ड बलभद्र, उसके बाद गॉडेस सुभद्रा और उसके बाद लॉर्ड जगन्नाथ, इनको डेडिकेट करा जाता है। इस FESTIVAL में होता क्या है, इन तीनों की जो स्टैचू होते हैं, इन तीनों की जो मूर्ति होती है लकड़ी से बनाई जाती है और रिप्रेजेंट करा जाता है, जैसे कि लॉर्ड कृष्णा हो गए, उनके ब्रदर बलभद्र और सिस्टर सुभद्रा। यहाँ पर इन तीनों को लिया जाता है, अलग अलग रथ में लेके घूमते हैं, तीनों आइडल्स को यहाँ पे लेके जाते हैं श्री मंदिर से। उसके बाद यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा डेकोरेटेड कार्ड्स होते हैं जहाँ पे उन्हें रखा जाता है, जिन्हें कार्ड्स वगैरह में, ठीक है, देखते होंगे कार्ट जैसे होता है ना, बुलक कार्ट, बुलक नहीं होती, उसमें कार्ट वगैरह, कार्ट ही कार्ट रहता है, ठीक है, पीछे की तांगा वगैरह के टाइप का, वहाँ पे अच्छी तरीके से मूर्ति को सजा वजा के रख के और कार्ट को सजा वगैरह सजा वजा के जो है ले, ले जाया जाता है। जो भीड़ इकट्ठी होती है, मिलियंस ऑफ विजिटर्स होते हैं, वो उसको खींच खींच के ले जाते हैं आगे तक। उसके बाद यहाँ पे जो है लेके जाते हैं कहाँ तक, श्री गुंडीचा temple तक, ठीक है, जहाँ पे जो आइडल्स हैं, जो मूर्ति है वहाँ पे रखी जाती हैं कुछ हफ्तों तक। नाउ.
अब बात करते हैं हम लोग महाशिवरात्रि की। महाशिवरात्रि से पहले मैं आपको बता दूं जो रथ के नेम होते हैं, ठीक है, जो लॉर्ड जगन्नाथ का रथ होता है, यहाँ पे पहले मैं आपको वापस चलते हैं, यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, आ जाते हैं हम लोग, इतना स्पेस ले लेते हैं अपने लिए। अब जो लॉर्ड जगन्नाथ का रथ का नाम है वो आप नोट डाउन कर सकते हैं, उनका नाम, उनके रथ का नाम है नंदी घोष। उसके बाद जो श्री बलभद्र हैं उनके रथ का नाम है तालाध्वजा। उसके बाद जो हमारी देवी सुभद्रा है उनका रथ का नाम है देवदलाना, ठीक है। इनके रथ के नेम होते हैं अलग अलग। नाउ अब आते हैं हम लोग महाशिवरात्रि पर। महाशिवरात्रि के बारे में भी मुझे पता है, सब लोग, सब लोगों को पता ही होगा। महाशिवरात्रि सेलिब्रेट करी जाती है साल में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लॉर्ड शिवा के लिए यहाँ पे सेलिब्रेट करी जाती है। महाशिवरात्रि यहाँ पे बहुत ज़्यादा रिजॉइस का दिन होता है, प्रे करते हैं हम लोग, ठीक है, ईश्वर से प्रे करते हैं कि यहाँ पे सब चीज़ ठीक रहे हमारे लिए। और यहाँ पे ये fourteenth day of the month of Magh, Magh के महीने में चौदहवें दिन पे यहाँ पे सेलिब्रेट करी जाती है according to Gregorian calendar. Gregorian calendar के बारे में हमने अभी प्रीवियस लेक्चर में कवर करा है, अभी आपने अभी तक नहीं देखा है तो जाकर प्लीज़ देख लीजिए। उसके बाद यहाँ पर जो लॉर्ड शिवा है ये एटर्नल कहे जाते हैं, अनंत हैं, ठीक है। ये जो डे है ये सिग्निफिकेंट है, फैक्ट है, किस डे पे यहाँ पर क्या होता है, जो है ह्यूज फ्लेमिंग लिंगम लिया जाता है जिसे हम लोग ज्योतिर्लिंगा कहते हैं, ठीक है। बड़ी बड़ी जो शिवलिंग होती है उनको लिया जाता है, ठीक है, शिव जी की जो होती है, फिर उनको ले जाया जाता है। जो भक्त होते हैं वो पानी लेते हैं गंगा से, गंगा जो रिवर होती है, जैसे कि यहाँ पर हरिद्वार वगैरह लोग जाते हैं ज़्यादातर, ठीक है, तो वहाँ से पानी वगैरह लेके आते हैं गंगा से और यहाँ पर जो है ऑफ़र करते हैं शिवलिंग को, शिवलिंग के ऊपर चढ़ाते हैं पानी वगैरह। फर्दरमोर जितने भी यहाँ पर भक्त होते हैं, ठीक है, डिवोटीज़ होते हैं, वो अपना व्रत वगैरह रखते हैं पूरा दिन, रात में जो है वो जगराता रहते हैं, ठीक है, मतलब कि जागते हैं, पूरे विजिल रहते हैं पूरी रात। उसके बाद यहाँ पर जो ये हमारा FESTIVAL है ये मंथ के सबसे ज़्यादा डार्केस्ट डे पे यहाँ पर आता है, ठीक है, सबसे ज़्यादा डार्केस्ट डे पे। नाउ आते हैं हम लोग जो लास्ट FESTIVAL है हिंदू के FESTIVAL का, उसके ऊपर, that is Chhath Puja. Chhath Puja के बारे में भी बहुत कुछ पता होगा, ठीक है, जो कि हमारे बिहार में सबसे ज़्यादा फेमस है। तो छठ पूजा के बारे में बात करते हैं। ये एक हिंदू पॉपुलर FESTIVAL है जो कि सेलिब्रेट करा जाता है वैदिक टाइम से। ये डेडिकेट करते हैं, ये भी सूर्य देवता को डेडिकेट करते हैं, ठीक है। उसके बाद ये सेलिब्रेट करा जाता है sixth of the lunar fortnight, यानी कि कार्तिक के महीने में यहाँ पे सेलिब्रेट करते हैं। ये दिवाली के छः दिन बाद इसको सेलिब्रेट करा जाता है छठ पूजा को। उसके बाद यहाँ पर एक होली बात लेते हैं, यहाँ पे आप देखते होंगे रिवर में जाके एक होली बात लेती हैं औरतें, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ऑफर करती हैं राइजिंग सन को, सेटिंग सन को, यहाँ पे जो है जो हमारी ऑफरिंग्स करते हैं, दिया जाता है, कुछ चढ़ाया चढ़ाया जाता है, जो हमारा सूर्य देवता है उनको चढ़ाया जाता है। जो छठ है वो सेलिब्रेट करा जाता है नॉर्दर्न और ईस्टर्न पार्ट्स ऑफ India में, ठीक है। और ज़्यादातर यहाँ पर नेपाल में भी सेलिब्रेट करा जाता है, नेपाल में भी काफ़ी ज़्यादा छठ पूजा को सेलिब्रेट करा जाता है। I have seen that, मैंने देखा भी है नेपाल में, ठीक है। उसके बाद चलते हैं हम लोग अपने अब कहाँ चलते हैं, हमने जो है कवर कर लिया है चैप्टर नंबर 18 का हिंदू festivals. अब हम नेक्स्ट जो हमारा लेक्चर होगा उसमें हम लोग कवर करेंगे मुस्लिम festivals, क्रिश्चियन festivals और सिख festivals, ठीक है, इसको कवर करेंगे। फिर उसका जो हमारे बच्चे जैन festivals, बुद्धिस्ट festivals, उसके बाद सिंधी festivals, उसको कवर करेंगे। उसके बाद हमारा पारसी के festivals आ गए, सेक्युलर festivals कौन कौन से हैं उसको हम देखेंगे, नॉर्थ ईस्ट India के festivals कौन कौन से हैं उसको देखेंगे। तो ये सब हम लोग कवर करने के बाद अपना चैप्टर जल्द से जल्द इसको ख़त्म करेंगे, ठीक है। काफ़ी सारी चीज़ें अभी डिस्कस करने के लिए अभी हमने एक पार्ट इसका कवर कर लिया अपने चैप्टर नंबर 18 का, ठीक है। तो गाइज़ आप लाइक करके बता सकते हैं वीडियो को आप कैसी, आपको वीडियो कैसी लगी। तो गाइज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो। तो गाइज़ यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आप नोट्स नहीं बना रहे हो तो यहाँ पर आप गलती कर रहे हो। अगर आप वीडियो को शुरू से देखते हुए आ रहे हो, लेक्चर सीरीज़ आप शुरू से देखते हुए आ रहे हो, चीज़ें आपको क्लियर हो रही होंगी, लेकिन आपको क्या करना है, नोट्स बनानी है। जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो यहाँ पर हाईलाइट कर दी गई हैं। तो guys do make the notes, made notes बनाते रहो, जिससे आपको आने वाले टाइम में बिल्कुल भी परेशानी नहीं पड़ेगी। तो गाइज ज़रूरी है कि नोट्स बनाओ आप, ठीक है। तो गाइज़ मिलेंगे आप लोगों से हम लोग अब नेक्स्ट लेक्चर में। तो गाइज़ आज के लिए करते हैं बाय बाय, मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट लेक्चर में अपने festival को कंटिन्यू करते हुए, ठीक है। तो गाइज़ आज के लिए बाय बाय।